राजनीती से जुड़ी हर ख़बर चाहिए तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें लेटिस न्यूज सबसे पहले पाने के लिए नमस्कार आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद आज आप इस प्रेसवर्था में आए हैं अभी चंद मिन्टों पहले हमने सिद्धू जी के कुछ बयान को सुना हैं बुरा मत मानिएगा मैं सिद्धू जी के लिए इतना कहूंगा कि रोज अनर्गल बोलने वाले सिद्धू ज जब स्याम पित्रोदा का हुआ तो हुआ कॉमेंट आया उस समय चुप रहे उस समय उन्होंने स्याम पित्रोदा के खिलाफ एक लब्ज नहीं कहा सिखों के हक में और 84 के नरसंगार के खिलाफ एक शब्द सिद्धू जी के जुबान से नहीं निका वही सिद्धू आज कमलन जी के गोद में बैठके मोदी जी के खिलाफ बोल रहे हैं वही कमलनाथ जिन्होंने दिल्ली में तीन हज्जार सिखों के नरसंगार को अंजाम दिया था एक अभ्यूक्त हैं उन्हीं के साथ बैठकर जिस प्रकार आज बज्जुबानी समस्त हिंदूस्तान के लिए और हिं जंद्र मोदी जी को और हिंदूस्तानियों को काला अंग्रेज कहा है कि हम सब काले अंग्रेज हैं आप बताईए मैं आपसे पूछता हूं मोदी जी काले अंग्रेज हैं और सोनिया जी हिंदूस्तानी हैं यह कहां का निया हैं मोदी जी काले अंग्रेज हैं मोदी जी काले काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले मोदी जी काले हैं तो क्या हुआ गरीबों की रखवाले और मोदी जी काले हैं तो क्या हुआ तेरे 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 चाहने वाले हैं पूरा हिंदुस्तान के चाहने वाले हैं मोदी मोदी को हिंदुस्तान प्यार करता है और हिंदुस्तान को मोधी प्यार करता है इसलिए आप मोधी जी को काला अंग्रेज कहके यह अपमान के वल मोधी जी का नहीं है यह अपमान समस्त हिंदुस्तान का है और सिद्दु जी एक बात कान खोल के आज सुन लीजी आपने मोधी जी को और हिंदुस्तानियों को काला अंżenie चाहा है मैं आप से कहूंगा अपने इतैलियन रंग पे ना इतना गुमान कर सिद्धू जी और कॉंग्रेस पार्टी अपने इटैलियन रंग पे न इतना गुमान कर 23 तारीख को ये इतालियन रंग भी उतर जाएगा। नतीजे का इंतजार कर 23 तारीख को ये इतालियन रंग भी उतर जाएगा। केवल एक परिवार इस देश में ठीक है। और बाकि हम सब काले अंग्रेज हैं। ये जो मानसिकता है कॉंगरेस पार्टी की आज सिद्धू जी के जुबान से वो सिद्धू जी जो राहुल गांधी को अपना कप्तान मानते हैं और राहुल गांधी जी के आदेश पर ही अपने वक्तव्यों को रखते हैं उन सिद्धू जी के जुबान से आज जो शब्द निकले हैं कि हिंदूस्तानी काले यह चाटुकारिता की परिवारवाद की पराकाष्ठा है कि एक परिवार ठीक है क्योंकि वो यूरोब से आई है और बाकि हम सब काले अंग्रेज हैं इनको पसंद है किसका रंग एंडर्सन का रंग सही है वो हम काले अंग्रेज हैं दूसरा statement जो सिद्धू जी ने कहा उन्होंने कहा कि मोदी जी नई दुलहन की तरह है रोटी बेलने बैटते हैं तो खली चूड़ी बजाते हैं रोटी बनाते ने मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है एक ही वाक्य में सिद्दू जी ने कॉंग्रेस पार्टी की मानसिक्ता को दिखाया है कि रेसिस्ट भी है कॉंग्रेस पार्टी और सेक्सिस्ट भी है कॉंग्रेस पार्टी महिलाये केवल रोटी बनाने के लिए होती है नहीं दुलहन और राहुल जी ये New India है ये नव भारत है इसमें चूरी खनका के महिलाएं केवल रोटी नहीं बनाती है महिलाएं हिंदुस्तान को गड़ती है हिंदुस्तान को आगे बढ़ती है इसलिए ये जो छोटी सोच है आपकी की चूरी बना के महिनाएं रोटी सेकती हैं इससे आपको निजात पाना होगा और आप याद करिए ये राहूल जी की भी सोच है उत्तर प्रदेश के चुनाव से ठीक पहले राहूल गांदी जी ने कहा था कि जब मिशेल ओबामा ओबामा जी की धर्मपत्नी जो उस समय अमेरिका की फस्ट लेडी थी वो जब वाइट हाउस में आएंगी और रोटी बनाने अपने किचन में चली जाएंगी तो वो देखेगी ओओ मेड इन लखनव पतिला आपको याद होगा हो मिशेल ओबामा को भी उन्होंने सिर्फ देखा कहा किचन में रोटी बनाते हुए ठीक उसी को फॉलो करते हुए आज सिद्दू जी ने कहा कि भारत की महिनाएं केवल रोटी बनाने के लिए है और चूडी खनकाने के लिए है ये एक सेक्सिस्ट कॉमेंट है ना सिखों के परती सम्मान ना भारतियों के परती सम्मान ना महिनाओं के परती सम्मान यहां कॉंग्रेस पार्टी की असलियत है बंदू ये एक विशह था दूसरा एक छोटा सा विशह है जब भारत का टाइम बदलता है तो कुछ लोगों को परिशानी होती है वो कुछ आर्टिकल इत्यादी छापते है याद करिए 2014 में भी कुछ ऐसे पत्र पत्रिकाएं विदेश की थी जो मोदी जी के खिलाफ खूब छाप रहे थे और आज पुना आज इसी प्रकार का एक आर्टिकल हमने टाइम मैगजीन में देखा है बंधू उसका लेखक कौन है उसका लेखक है एक पाकिस्तानी नागरिक एक पाकिस्तानी नागरिक मोदी जी को डिवाइडर कहता है और राहुर गांधी उसको ट्वीट करते है और पाकिस्तान से हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते है जिस प्रकार दो-दो सर्जिकल स्ट्राइक मोदी जी ने पाकिस्तान के ऊपर किया जिस प्रकार बाला कोट में एर स्ट्राइक करके पाकिस्तान को करारा जवाब दिया पाकिस्तान का एक मात्र एजंडा है कि किसी भी कीमत पर मोदी जी के छवी को अंतराश्ट्रियस तर पर मलीन किया जाए क्यूं वो मोदी जी के नाम को मलीन करने का प्रयास कर रहे हैं, चद में प्रयास कर रहे हैं, और उसमें राहूल जी उसको ट्वीट कर रहे हैं, डिवाइडर है या या यूनिफायर है, GST क्या है, अगर 17 टैक्सेस को यूनिफाय कोई करता है, वो हकाम GST ने किया है और GST को मोदी ज लेके आए अगर सारे युवाओं को नौकरी देने के लिए स्वरोजगार के लिए मुद्रा योजना किसी ने बनाया तो उनका नाम मोदी है और अगर महिलाओं को गैस सिलिंडर देने का काम किसी ने किया जो पहले धुआ के कारण परिशान रहती थी उनका नाम उज्जुला के माध्यम से मोदी जी ने आगी किया आयुश्मान भारत लाके अगर पूरे हिंदुस्तान में 5 करोड लोगों को 5-5 लाग दस करोड लोगों को 5-5 लाग देने की किसी ने बात कई तो वो यूनिफायर मोदी जी है 44 गरीबों को प्रत्य एक मिनिट गरीबी रेखा से उपर लाने का किसी ने काम किया है तो खुद अमेरिकन रिसर्च कहती है कि उनका नाम नरेंद्र मोदी है मैगजीन छापने से पहले अपने ही देश के रिसर्च को तो पढ़ ले थे मैं इतना कहूंगा बंदू हो दस साल दस वर्ष भारत में टाइम खराब चल रहा था यूपिये के समय भरस्टाचार के कारण और आज जिस प्रकार से ग्रेट गेम चेंजर अफ इंडिया दरीफॉर्मिंग परफॉर्मिंग ट्रांसफॉर्मिंग एजेंडा को आगे बढ़ाने वाले यूनिफायर प्रा प्राश नहों तो अवश्य पुझे मैंने पढ़ा नहीं है मैडम आजमी जी ने क्या कहा है मैं अवश्य पढ़ूँगा मगर मुझे यादे 2014 में भी ऐसे कुछ लोग थे जो कह रहे थे कि मोदी जी पी-एम बनेंगे तो वो देश छोड़के चले जाएंगे मुझे लगता है यह कहीं न कहीं अंदर एक फ्रस्ट्रेशन है देश को अगर छोड़के किसी को जाना है तो उसका नाम गरीबी है देश को अगर किसी को छोड़के जाना है तो उसका नाम भुकमरी है उसका नाम बिरोजगारी है इन सब को हमें देश से बाहर भेजना है हम व्यक्तिगट टिपणियों पर ना तो राजनीती करते हैं ना उसे अच्छा प्रियंका जी ने कहा है कि देर से जो वो महासचिव बनी कॉंग्रेस की वो गलती हो गई है गलती हो गई है क्योंकि वो जान गई है कि 23 तारीक को क्या होने वाला है इसलिए अभी से वो अपने सब्सक्राइब को होने वाली है उसके जिम्मेदार रहूल जी है कुल मिलाकिया आप अगर बिट्वीं दर सेंटेंसेज और बिट्वीं दर लाइन पढ़ेंगी तो इसका अर्थी निकलेगा धन्यवाद्व हुआ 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 है